हेलो एवरीवन, आज की पिक अ कार्ड रीडिंग का टॉपिक है कि आपके भाग्य में ऐसा क्या लिखा है जो आपको मिल के रहेगा। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है। ये वीडियो सभी लोग देख सकते हैं, ये टाइमलेस रीडिंग है। आपकी किस्मत में आगे क्या सरप्राइजेस है, कौन से चैलेंजेस है और कौन से ब्लेसिंग्स है, ये सारी चीज़ें डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे। Hello, this is holistic healer Vedika Ojha और अगर आप astrology, numerology, tarot card reading में इंटरेस्टेड है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं रोज़ाना ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ आप लोगों से मिलने आती हूँ। अगर मेरी वीडियोस आप लोगों को अच्छी लगती है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट में अपना फीडबैक मुझे ज़रूर बताइए। तो सबसे पहले एनर्जी क्लियर कर लेते हैं और एक छोटी सी प्रेयर मन में कर लेते हैं। हमेशा प्रेयर जो है वो ग्रेटिट्यूड का एक्सप्रेशन होना चाहिए। प्रेयर्स में ना तो हमने कुछ कंप्लेंट्स करना है, ना ही कुछ डिमांड रखना है। तो पूरी पॉजिटिविटी के साथ स्टार्ट करें। यहाँ पे मैंने दो ग्रुप्स बनाए हैं। अगर आप लोगों की बर्थ डेट ऑड नंबर है, यानी कि वन थ्री फाइव है, तो आप ग्रुप वन में आते हैं। और अगर आप लोगों की बर्थ डेट इवन नंबर है, यानी कि टू फोर सिक्स, तो आप लोग ग्रुप टू में आते हैं। तो ग्रुप वन से स्टार्ट करते हैं। ग्रुप वन की किस्मत में क्या कुछ लिखा है, प्लीज़ गाइड मी।
तो ग्रुप वन की किस्मत में आखिर ऐसा क्या लिखा है जो आपको मिलके ही रहेगा, ये जानने की कोशिश करेंगे। आपको कौन से ब्लेसिंग्स मिले हैं और कौन से चैलेंजेस को आपको फेस करना पड़ेगा, ये भी देखने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं कि ग्रुप वन की तो लॉटरी लगी है। यहाँ पे विश कार्ड आया है, इसका मतलब ये होता है कि जो सपना आप लोग देख रहे हैं वो सपना फ्यूचर में ज़रूर पूरा होगा। आपका सपना चाहे जो भी हो, आपका सपना करियर से रिलेटेड हो सकता है या फिर किसी पर्सन से रिलेटेड हो सकता है, प्रोफेशनल लाइफ और पर्सनल लाइफ से रिलेटेड कोई भी सपना, कोई भी एक सपना आपका ज़रूर पूरा होगा, ऐसा मैं आप लोगों को बता दूं। फ्यूचर में आपको अथॉरिटी और रिस्पेक्ट मिलेगा, आप एक ऑनरेबल पोजीशन पे चले जाएंगे, ऐसे स्ट्रॉन्ग वाइब मुझे यहाँ पे मिल रहे हैं। मुझे ऐसे लगता है कि एट प्रेजेंट या फिर अब तक आपको आप, आपको लाइफ में इतना क्रेडिट नहीं मिलता है, या फिर आपके एफर्ट्स को लोग नज़रअंदाज कर देते हैं, या फिर आपसे हेल्प तो ले लेते हैं मगर उसके लिए ग्रेटिट्यूड लोगों के मन में नहीं होता है, तो वो सारी चीज़ें फ्यूचर में चेंज होने की पॉसिबिलिटी है। फाइनेंशियल ग्रोथ मुझे फ्यूचर में दिख रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं financial reward is on the way. तो और क्या चाहिए बताइए मुझे, आप खुश रहने के लिए और क्या चाहिए। और आपकी किस्मत में सक्सेस तो है, मगर बहुत सारा हार्ड वर्क, बहुत सारा स्ट्रगल, ये सारी चीज़ें फेस करने के बाद आपको स्ट्रगल मिलेगी, मगर मिलेगी ज़रूर। और जब सक्सेस मिलेगी तब ऐसी सक्सेस मिलेगी कि दुनिया देखती रह जाए। तो ग्रुप वन के लिए बहुत ही अच्छी एनर्जी यहाँ पे उभर के आई है। कुछ एक चीज़ें हैं जिस तरफ मैं आप लोगों का ध्यान ले जाना चाहूँगी, जैसे कि ये कार्ड हो गया, तो मुझे ऐसे लगता है कि लोग आपसे जेलस बहुत फील करते हैं, शायद आपकी तरक्की से जलते हैं, या फिर आपके ब्यूटी से जलते हैं, या फिर आपके लुक्स की वजह से जलते हैं, या फिर जो ग्रोथ आपका है वो उनको नहीं मिल रहा है इसकी वजह से जलते हैं। तो जलन वाला कार्ड यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा उभर के आया है, तो आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है। आपको नेगेटिव एनर्जी से प्रोटेक्शन लेने की बहुत ज़रूरत है, ऐसा मैं आप लोगों को बता दूँ। कुछ एक छुटपुट हेल्थ प्रॉब्लम्स फ्यूचर में आ सकते हैं, ये भी मुझे समझ में आ रहा है। हेल्थ प्रॉब्लम्स जो है वो बहुत बड़े नहीं है, मगर बैकएक या पैरों से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आपको आ सकते हैं, ऐसा एक स्ट्रॉन्ग वाइब मुझे यहाँ पे मिल रहा है। ऐसा नहीं है कि आपके लाइफ में सब कुछ अच्छा ही अच्छा होगा, आपको थोड़ा सा हार्ट ब्रेक का सामना भी करना पड़ सकता है। आपको फ्यूचर में थोड़ा सा हर्ट भी हो सकता है, आपके अपने ही लोग आपको हर्ट कर सकते हैं, ये भी एक स्ट्रॉन्ग वाइब मुझे यहाँ पे मिल रहा है। मगर मुझे ऐसे लगता है कि लाइफ है तो कुछ पाना है और कुछ खोना है। हम क्या खो के क्या पा रहे हैं उस पर डिपेंड करता है कि हम खुश हैं कि हम दुखी हैं। तो मुझे ऐसे लगता है कि आपको जो मिल रहा है वो बहुत ज़्यादा मिल रहा है, आपके ब्लेसिंग्स आपके चैलेंजेस के कंपैरिजन में बहुत ज़्यादा है, तो आपकी बहुत ही एक अच्छी पॉजिटिव एनर्जी मुझे यहाँ पे फ्यूचर में दिख रही है। अभी एट प्रेजेंट आप कुछ प्रोजेक्ट्स पे काम कर रहे हैं एट प्रेजेंट आप कुछ करियर गोल्स पे काम कर रहे हैं या फिर किसी इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं, ऐसा भी एक स्ट्रॉन्ग वाइब मुझे यहाँ पे मिल रहा है, मगर उसे अभी भी थोड़ा सा फिनिशिंग टच रिक्वायर्ड है या फिर उसका समय नहीं आया है कि उसके फ्रूट्स आपको अभी मिल जाए, ऐसा भी मुझे इंडिकेशन मिल रहा है। ये रिलेशनशिप से रिलेटेड भी हो सकता है। एट प्रेजेंट आप किसी रिलेशनशिप में हो मगर आपको अभी तो अभी तक उसमें आपको मन लायक रिजल्ट्स नहीं मिले हैं, या फिर आपका रिलेशनशिप अभी फ्यूचर में और ग्रो होगा तब आपको जो आपके गोल्स है, रिलेशनशिप से रिलेटेड जो आपके गोल्स है वो आपको मिलेंगे, ऐसा भी एक स्ट्रॉन्ग वाइब मुझे यहाँ पे मिल रहा है। तो फ्यूचर में बहुत ही अच्छी एनर्जी मिली है। स्पेशली ये जो तीन कार्ड्स है ये सक्सेस को दिखाते हैं, अथॉरिटी को दिखाते हैं, रिस्पेक्ट को दिखाते हैं और सबसे इम्पॉर्टेंट ये वाला जो कार्ड है, आपका जो सपना है वो पूरा ज़रूर होगा। अब आपका सपना घर से रिलेटेड हो सकता है, हो सकता है आप आपका ड्रीम हाउस लेना चाह रहे हो, या फिर ये भी हो सकता है कि आपके करियर में आपने कुछ एक गोल सेट कर रखा है और उसे अचीव करना चाहते हो, या फिर शादी का भी सपना ये हो सकता है। अब आपको पता है कि आपका सपना क्या है, क्योंकि ये एक जनरल रीडिंग है, मुझे जितने पॉसिबिलिटीज़ समझ में आ रहे हैं मैं वो सारी आपको बता रही हूँ। आपसे जो चीज़ें रेजोनेट करती है आप उसे रख लीजिए और जो चीज़ें आपसे रेजोनेट नहीं करती है उसे आप इग्नोर कर दीजिए। तो बहुत ही अच्छे कार्ड्स यहाँ पे उभर के आए हैं, मगर आपको इमोशनली स्ट्रांग होने की ज़रूरत है और अपनी हेल्थ का ध्यान रखने की ज़रूरत है। हो सकता है आप बिजी स्केड्यूल के वजह से आपकी हेल्थ का ध्यान नहीं रखते हो, ऐसा भी एक स्ट्रॉन्ग वाइब मुझे यहाँ पे मिल रहा है। मैं तो बोलूँगी कि हेल्थ अच्छा है तो सब अच्छा है। अगर हमने कुछ सक्सेस भी पाई है लाइफ में मगर उसे एंजॉय करने के लिए हम हमारे पास हेल्थ नहीं है तो क्या फ़ायदा। तो आपने हेल्थ को कभी निगलेक्ट नहीं करना है। हो सकता है टाइम की कमी की वजह से आप हेल्थ को निगलेक्ट कर रहे हो, या फिर आपका उस तरफ ध्यान नहीं जा रहे हो, या फिर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की वजह से आप लोग हेल्थ को निगलेक्ट कर रहे हो, या फिर ये भी हो सकता है कि आपको वर्कआउट, मेडिटेशन ये करना थोड़ा सा आलस आता हो, जान पे आता हो, ये भी एक पॉसिबिलिटी हो सकती है। चाहे जो पॉसिबिलिटी है, आपने आपकी हेल्थ को निगलेक्ट नहीं करना है, हेल्थ का ध्यान रखना है और इमोशनली स्ट्रांग होना है, ऐसा सजेशन मैं आपको यहाँ पे दूंगी। प्लस आपसे लोग बहुत ज़्यादा जेलस फील करते हैं और आपके अपने ही हैं जो आपसे जेलस फील करते हैं, तो आपको नेगेटिव एनर्जी से प्रोटेक्शन लेना बहुत ज़रूरी है, ऐसा मैं आप लोगों को बता दूँ। तो और भी क्या सजेशंस आपको हायर फोर्स की तरफ से मिले हैं वो देख लेते हैं। अब जिस भी भगवान में यकीन रखते हैं उनका ध्यान कीजिए, देखते हैं कि आपके फ्यूचर एनर्जी के लिए उनकी तरफ से आप लोगों के लिए क्या गाइडेंस मिला है।
आप में आप में से कुछ लोग पास्ट में उलझे रहते हैं, पास्ट की कुछ बिटर मेमोरीज उनको परेशान करती है, ऐसे भी वाइब्स मुझे यहाँ पे मिल रहे हैं। और ये भी एक पॉसिबिलिटी है कि आपको फ्यूचर की चिंता लगी रहती है। हो सकता है आप बहुत आगे तक की प्लानिंग कर लेते हो, या फिर आपके गोल्स बहुत बड़े बड़े हैं, या फिर आपके सपने बहुत बड़े हैं और इसकी वजह से आपको चिंताएँ लगी रहती है कि आगे सब बराबर होगा कि नहीं होगा, ये तो हो गया, वो होगा कि नहीं होगा। ऐसी बहुत सारी चिंताएँ आप लोगों को लगी रहती है। फ्यूचर की चिंताएँ और पास्ट के कुछ रिग्रेट्स मैं यहाँ पे देख सकती हूँ। ये आपके सबकॉन्शियस माइंड की भी बात हो सकती है। हो सकता है कि आपको ये रियलाइज़ नहीं हुआ होगा कि आप ऐसा करते हो, मगर ऐसा ही है, ये मैं आप लोगों को बता दूँ। तो आपको यहाँ पे गाइडेंस मिला है कि live in the present tense. हमारा जो मन है ना, वो पेंडुलम की तरह होता है। कभी ये फ्यूचर की तरफ चला जाता है, कभी ये पास्ट में चला जाता है। फिर पास्ट की जो बिटर मेमोरीज़ है, कुछ रिग्रेट्स है, गिल्ट है, वो हमको परेशान करने लग जाते हैं। या फिर कभी फ्यूचर के जो गोल्स है, सपने हैं, उनकी चिंताओं में हम लोग डूब जाते हैं। तो आपको अपने मन को काबू करके प्रेजेंट मोमेंट में जीना है, ऐसा मैं आप लोगों को बता दूं। मुझे आजकल डिप्रेशन और एंग्जाइटी जैसी चीज़ें बहुत बढ़ गई है। इसका रीज़न क्या है? क्योंकि हमारा माइंड जो है वो थका हुआ है, ऐसा क्योंकि हमारा जो माइंड है वो थका हुआ है, हम हमारे माइंड को ब्रेक ही नहीं दे रहे हैं, वो लगातार सोचते रह रहा है। तो आपने एक ऐसा स्केड्यूल बना देना चाहिए कि 8 पीएम के बाद मैं कोई वर्क रिलेटेड बातें नहीं करूँगा या वर्क रिलेटेड फ़ोन कॉल्स नहीं लूँगा, अनलेस एंड अनटिल कोई इमरजेंसी हो तब तक नहीं लूँगा या लूँगी। ऐसा एक स्केड्यूल आप लोगों ने बनाना चाहिए, एक कट ऑफ टाइम आप लोगों का होना चाहिए। और एक बात मैं आप लोगों को यहाँ बोलना चाहूँगी, ज़िंदगी की सारी जिम्मेदारियाँ निभाना तो बहुत अच्छी बात है, मगर थोड़ा सा एक टाइम खुद के लिए भी जीना चाहिए। जो चीज़ आपको बहुत खुशी दे रही है, मेंटल पीस दे रही है, ऐसी कोई हॉबी या ऐसी कोई एक्टिविटी आप लोगों ने दिन भर में एक बार तो करनी ही चाहिए। इससे क्या होगा, आपका जो माइंड है वो रिफ़्रेश हो जाएगा और आपकी वर्क इफ़िशियंसी बढ़ जाएगी, ऐसा मैं आप लोगों को बता दूँ। तो मन थका हुआ रहने की वजह से आजकल हम लोग डिप्रेस हो जाते हैं, एंग्जाइटी हो जाती है। तो इसे कैसे दूर करना है उसका इलाज मैंने आप लोगों को बता दिया है, आप लोग उसे इम्प्लीमेंट करके देखिए और मुझे अपने रिजल्ट्स ज़रूर बताइए। दूसरा बहुत ही अच्छा गाइडेंस यहाँ पे मिला है कि आपको डिवाइन एनर्जी के साथ कनेक्ट करके सरेंडर करना है। और यहाँ पे साईं बाबा आपको कह रहे हैं कि my Udi will heal all your problems, यानी आपके जो भी प्रॉब्लम्स है या फिर जो भी प्रॉब्लम्स तो नहीं बोलूँगी मैं, जो भी चैलेंजेस हैं। देखो संसार में हम आए हैं और हमारी लाइफ में कोई प्रॉब्लम होगी ही नहीं, ऐसा तो पॉसिबल नहीं है। परफेक्ट लाइफ एक इल्यूजन है और ये सिर्फ सोशल मीडिया पे दिखाने के लिए होता है कि हम कितने खुश हैं। अंदर ही अंदर हमको पता है कि हम किन चैलेंजेस को डील कर रहे हैं, कौन से प्रॉब्लम्स को हम लोग फेस कर रहे हैं। जूता जिसने पहना होता है ना, उसी को पता होता है कि वो काटता कहाँ से है। तो दूर से हमको लगता है कि वाह, इसकी लाइफ तो बड़ी परफेक्ट है, बड़े मज़े कर रहा है, बड़े मज़े कर रही है, बड़ा घूम फिर रहे हैं, मगर एक्चुअल में आपको नहीं पता होता है कि उनका बैटल क्या है, उनके चैलेंजेस से वो कैसे डील कर रहे हैं या फिर उनके अंदर क्या चल रहा है, ये आपको नहीं पता होता है। तो जो भी चैलेंजेस, जो भी प्रॉब्लम्स को आप लोग डील कर रहे हैं, उनका सोल्यूशन आपको फ्यूचर में मिल जाएगा और इसमें डिवाइन एनर्जी भी आपके साथ है, ऐसा मैं आपको बता दूँ। तो आपकी जो भी प्रॉब्लम्स है उनका सोल्यूशंस फ्यूचर में आपको मिल सकता है। बहुत ही अच्छी एनर्जी के साथ मैं ग्रुप वन का एनालिसिस यहीं ख़त्म करती हूँ और हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि ग्रुप टू के टैरो कार्ड्स क्या कह रहे हैं। हेलो ग्रुप टू, जिन लोगों की बर्थ डेट इवन नंबर है वो ग्रुप टू में आते हैं। तो आज हम देखेंगे कि आपकी किस्मत में ऐसा क्या लिखा है जो आपको मिल के ही रहेगा और आपके चैलेंजेस क्या है और आपके ब्लेसिंग्स क्या है, ये देखने की कोशिश करेंगे। जब तक मैं कार्ड शफल कर रही हूँ आप भी मेडिटेट कीजिए, पॉजिटिविटी के साथ रीडिंग स्टार्ट करेंगे। ग्रुप टू के लिए प्लीज़ मुझे गाइड कीजिए। ग्रुप टू के जो लोग हैं वो करंटली स्ट्रगल कर रहे हैं और उनको बैलेंस बनाना नहीं आ रहा है, अपने इमोशंस को वो कंट्रोल कर नहीं पाते हैं या फिर वो इमोशनल फूल किस्म के लोग हो सकते हैं जो भावनाओं में बह जाते हैं। उनके इमोशनल नेचर की वजह से उनका करियर अफेक्ट हो सकता है, ये भी एक पॉसिबिलिटी मुझे यहाँ पे समझ में आ रही है। ये सभी लोगों पे लागू होगी ऐसा नहीं है, मगर एक प्रोमिनेंट एनर्जी यहाँ पे वो उभर के आई है, इसलिए मैं आप लोगों को बता रही हूँ।
फ्यूचर फ्यूचर में आपको एबेंडेंस मिलेगा और ये दोनों भी कार्ड वही दर्शा रहे हैं, abundance is on the way. और जो भी आपके गोल्स है, जो फाइनेंशियल गोल्स है आपके, उनको आप लोग अचीव कर लेंगे। और ये सारा जो प्रोसेस है वो आसान नहीं रहेगा, आपकी हिम्मत टूट सकती है, आप कभी-कभी गिव अप करने की भी सोच सकते हो, मगर लगातार प्रयास करने से आखिर हम वहाँ तक पहुँच ही जाते हैं जहाँ हम पहुँचना चाहिए। निरंतर प्रयास करना बहुत ज़रूरी होता है, ये मैं आप लोगों को बता दूँ। तो आप अगर कंसिस्टेंसी ले आते हो तो आपके जो प्रोफेशनल गोल्स है और जो फाइनेंशियल गोल्स है आप उनको फ्यूचर में अचीव कर लोगे। destiny की तरफ से आपको पूरा सपोर्ट मिलेगा, ये मैं आपको बता दूँ। ये भी समझ में आ रही है कि फ्यूचर में आप दिल से सोचेंगे नहीं, दिमाग से सोचना शुरू कर देंगे और जो आपका इमोशनल नेचर है उसे आप कंट्रोल कर लेंगे और आपका लॉजिकल ब्रेन आप लोग ज़्यादा यूज़ करेंगे। ये भी एक पॉसिबिलिटी मुझे समझ में आ रही है। हो सकता है कोई हार्ट ब्रेक या फिर कोई ठोकर आपको मिली हो और उसके बाद आप चेंज हो गए हो, ये भी एक पॉसिबिलिटी मुझे समझ में आ रही है। करंटली आप लोग फाइनेंशियल गोल्स के साथ डील कर रहे हो और आपको उतने मन लायक रिजल्ट्स नहीं मिल रहे हैं या फिर जितने आप एक्सपेक्टेशंस है आपके उतने रिजल्ट्स आपको नहीं मिल रहे हैं, ये भी मैं आप लोगों को बता दूं। मगर फ्यूचर एनर्जी बहुत ही बढ़िया है, मगर आपको इमोशनली स्ट्रांग होने की ज़रूरत है, प्रेशर झेलने की ज़रूरत है और आपको आपके काम में कंसिस्टेंसी लाने की ज़रूरत है, ऐसा मैं आप लोगों को बता दूं। फ्यूचर में आपको आपका सोलमेट या फिर आपके ट्विन फ्लेम से मिलने के भी चांसेस है, ऐसा भी मैं आप लोगों को बता दूं। इसमें से कुछ लोग जो है वो किसी पर्सन से लेके बहुत ही ज़्यादा इन्फ्लुएंस है या फिर अट्रैक्टेड है और उनके साथ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, ये भी एक पॉसिबिलिटी मुझे समझ में आ रही है। तो फ्यूचर में वो हो जाएगी, ये भी एक थॉट मुझे यहाँ पे आ रहा है। तो आपने इमोशनली स्ट्रांग होने की बहुत ज़रूरत है। फाइनेंशियल ग्रोथ मुझे फ्यूचर में दिख रहा है, मगर उसके लिए आपको कंसिस्टेंसी लाना बहुत ज़रूरी है। आपको आपको आपका लॉजिकल ब्रेन एक्टिव करने की बहुत ज़रूरी है। तो जो भी आपके गोल्स हैं उनको आप अचीव कर लेंगे। रास्ता डेफिनेटली मुश्किल होगा, मगर आपको निरंतर प्रयास करते रहना है, कंसिस्टेंसी रखना है, तो आपके जो गोल्स हैं वो आपको मिलेंगे ही मिलेंगे, ऐसा मैं आप लोगों को बता दूँ। ग्रुप टू के जो कुछ लोग हैं, इसमें से कुछ लोग जो है वो थोड़े से लोनली है, ये भी एक थॉट मुझे यहाँ पे आ रहा है। उनको लोनलीनेस परेशान कर रहा है और उनको प्रोफेशनल गोल्स नहीं चाहिए, उनको आ, कोई ऐसा पर्सन चाहिए जो उनको प्यार करे, जो उनको सहारा दे, या फिर जब वो वीक हो जाए। ऐसे तो आप लोग बड़े स्ट्रांग हो, सॉफ्ट हार्टेड पर्सन हो आप लोग, मगर आप लोग वीक नहीं हो और स्ट्रांगली सारी चीज़ों को हैंडल कर लेते हो। भले ही रात भर रोओगे, एक दिन का ब्रेक ले लोगे, मगर फिर से उठ के आप लोग खड़े भी हो जाते हो और ये इनर स्ट्रेंथ फ्यूचर में और बढ़ जाएगी, ऐसा मैं आप लोगों को बता दूं।
मगर somewhere deep inside your heart you are craving for love, ऐसा मुझे समझ में आ रहा है। ज़िंदगी की भागदौड़ में आप लोग सच्चा प्यार ढूंढ रहे हो, ऐसा भी एक इंडिकेशन मुझे यहाँ पे मिल रहा है। तो फ्यूचर में वो पर्सन आपको मिल सकता है। वो जो पर्सन है वो आपके चाइल्डहुड से कनेक्ट होने के भी स्ट्रॉन्ग वाइब्स मुझे यहाँ पे मिल रहे हैं, यानी कुछ एक रिश्तों का रूप बदलने वाला है, ये भी एक मुझे समझ में आ रहा है। ये हो सकता है कि आप लोग बहुत अच्छे फ्रेंड्स हो और आपका जो रिश्ता है वो फ्रेंडशिप से लेकर रिलेशनशिप में ट्रांसफॉर्म हो जाए। फ्रेंडशिप और लव में एक थिन लाइन होती है और आप लोग वो लाइन पार करके आपके फ्रेंडशिप को रिलेशनशिप में कन्वर्ट कर सकते हैं फ्यूचर में, ऐसा भी एक इंडिकेशन मुझे यहाँ पे मिल रहा है। तो आपके पास से रिलेटेड या फिर आपके बचपन से रिलेटेड कोई एक पर्सन है जो आपके साथ है मगर आपको रियलाइज़ नहीं हुआ है अभी तक, और फ्यूचर में वो उस पर्सन के साथ आपका रिश्ता और ज़्यादा ग्रो हो सकता है, ऐसा भी एक थॉट मुझे यहाँ पे आ रहा है। फ्यूचर में आप आपके टैलेंट को फुल्ली यूटिलाइज़ करना सीख लेंगे जो करंटली आप लोग नहीं कर रहे हैं, ऐसा भी मैं आप लोगों को बता दूँ। और आपके लाइफ में एक स्पिरिचुअल अप्रोच आ जाएगा। आप लोग थोड़े से रियलिटी से दूर अपनी ड्रीम वर्ल्ड में रहना पसंद करते हो तो थोड़ा सा एक रियलिस्टिक प्रैक्टिकल अप्रोच आपके लाइफ में आएगा। प्लस आप लोग थोड़े से स्पिरिचुअल हो जाएंगे। तो ग्रुप टू की भी एनर्जी बहुत ही अच्छी निकली है, बस आपको इमोशनली स्ट्रांग होने की ज़रूरत है। करंट पोजीशन में लोनलीनेस में देख सकती हूँ और आप आपके टैलेंट को फुल्ली यूटिलाइज नहीं करते हैं, ऐसे भी स्ट्रॉन्ग वाइब मुझे मिल रहे हैं। तो आप ये सारी चीज़ें करने लग जाएंगे। स्पेशली फाइनेंशियल ग्रोथ आपके लाइफ में आएगा। जो लोग रिलेशनशिप के बारे में सोच रहे हैं तो बहुत ही परफेक्ट तो नहीं बोलूँगी मैं, परफेक्ट पर्सन जैसी कोई चीज़ होती ही नहीं है मेरे ओपिनियन में। जो चीज़ें आप डिज़र्व करते हो, जैसा पर्सन आप डिज़र्व करते हो, वैसा पर्सन फ्यूचर में आपके लाइफ में आने के चांसेस मुझे यहाँ पे दिखता है। जो लोनलीनेस करंट पोजीशन पे मुझे यहाँ पे दिख रहा है वो फ्यूचर में चला जाएगा और प्यार आपकी लाइफ में आने वाला है, ऐसा मैं आपको बता दूं। तो फ्यूचर में आपको प्यार मिलने वाला है, फाइनेंशियल ग्रोथ मिलने वाला है और आपके जो रिश्ते हैं, जो करंट पोजीशन में जो आपके रिश्ते हैं वो फ्यूचर में ट्रांसफॉर्म होने के चांसेस मुझे यहाँ पे लग रहे हैं। आप और ज़्यादा वर्क ओरिएंटेड हो जाएंगे, आप आपके गोल्स को और अग्रेसिवली अचीव करने की कोशिश करने लग जाएंगे और आप में ट्रांसफॉर्मेशन, जैसे यहाँ से मुझे ये ट्रांसफॉर्मेशन दिख रहा है, किंग ऑफ कप्स जो है वो थोड़े से इमोशनल लोगों को रिप्रेजेंट करता है, मगर ट्रांसफॉर्मेशन में आप किंग ऑफ वॉन्ड हो जाएंगे, यानी वर्क ओरिएंटेड पर्सन हो जाएंगे, अपने काम को सीरियसली लेने लग जाएंगे, या फिर जो चीज़ें आप पाना तो चाहते हो मगर आपके एफर्ट्स थोड़े से सफिशिएंट नहीं रहते हैं या फिर कम रहते हैं या फिर सही दिशा में नहीं रहते हैं, वो सारे चेंजेस आपके लाइफ में आ जाएंगे, ऐसा भी एक स्ट्रॉन्ग वाइब मुझे यहाँ पे मिल रहा है।
एट प्रेजेंट जो लोग इमोशनली बैलेंस है उनको और ज़्यादा तरक्की मिलेगी फ्यूचर में, ऐसा मैं आप लोगों को बता दूँ। सारे ही लोग इमोशनली वीक है ऐसा नहीं है, मगर मेजॉरिटी लोग इमोशनली थोड़े से वीक है ऐसा मुझे यहाँ पे समझ में आ रहा है। तो जो लोग ऑलरेडी इमोशनली बैलेंस्ड है उनको अभी भी ग्रोथ मिल रहा है, वो ग्रोथ रेट उनका फ्यूचर में और ज़्यादा बढ़ने के चांसेस है। तो प्रमोशन हो सकता है अगर आप लोग जॉब कर रहे हैं तो, अगर तो एक प्रॉफिटेबल बिजनेस मैं फ्यूचर में देख सकती हूँ। तो बहुत ही अच्छे कार्ड्स यहाँ पे उभर के आए हैं, मगर ये वहाँ तक पहुँचने के लिए आपको इमोशनली स्ट्रांग होने की ज़रूरत है, अपने वर्क को सीरियसली लेने की ज़रूरत है। अगर आप लोग रिलेशनशिप में हो तो आपने उस रिश्ते को सीरियसली लेना सीख लेना चाहिए, उस पर्सन की कदर करना सीख लेना चाहिए। ये एडवाइस मैं आपको यहाँ पे दूँगी। जो लोनलीनेस आपका करंट पोजीशन में है वो फ्यूचर में चला जाएगा और एक बहुत बेटर पर्सन आपकी लाइफ में आने वाला है, ऐसा भी मैं आप लोगों को बता दूँ। तो आइए देखते हैं कि हायर फोर्स की तरफ से आपके फ्यूचर के लिए आपको क्या गाइडेंस मिला है। आप भी जिस भी भगवान में यकीन रखते हैं उन पे फोकस कीजिए, प्रेयर कीजिए और प्रेयर हमेशा ग्रैटिट्यूड का एक्सप्रेशन होनी चाहिए। कभी भी प्रेयर में कंप्लेंट्स नहीं होनी चाहिए या फिर डिमांड्स भी नहीं होनी चाहिए। हमारा और उस डिवाइन एनर्जी का कनेक्शन पेरेंट्स और बच्चे के जैसा होता है। जैसे पेरेंट्स बच्चों को गाइड कर सकते हैं, उनको रास्ता दिखा सकते हैं, मगर उस रास्ते पे चलने का काम तो बच्चों को ही करना पड़ेगा। जो भी चैलेंजेस बच्चे फेस कर रहे हैं उसमें वो पेरेंट्स जो है वो गाइड कर सकते हैं, सपोर्ट कर सकते हैं, मगर उन चैलेंजेस को डील करने का काम जो है वो बच्चों को ही करना पड़ेगा। सपोज़ बच्चे कोई एग्ज़ाम्स दे रहे हैं, उसके लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो पेरेंट्स क्या करेंगे, अच्छे कोचिंग लगा के देंगे, गाइड करेंगे, खुद पढ़ाएंगे, ये सारी चीज़ें करेंगे। मगर एग्ज़ाम किसको देना पड़ेगा? बच्चों को खुद ही एग्ज़ाम देना पड़ेगा, खुद ही उस प्रेशर को झेलना पड़ेगा। सपोर्ट मिल सकता है, गाइडेंस मिल सकता है, मगर जो एक्चुअल कर्म है वो खुद ही बच्चों को करना पड़ता है। ठीक वैसा ही प्रिंसिपल हम में और भगवान के ऊपर लागू होता है। भगवान आपको गाइड कर सकते हैं, अपॉर्चुनिटीज़ दे सकते हैं, सपोर्ट दे सकते हैं, मगर कर्म जो है वो हमको ही करने पड़ेंगे और वो हमको रास्ता दिखा सकते हैं, मगर चलना हमको है, ऐसा मैसेज आपको यहाँ पे मिला है। जो भी सपोर्ट या गाइडेंस है वो फ्यूचर में आपको मिलेगा, अपॉर्चुनिटीज़ आप लोगों को मिलेगी, मगर उस अपॉर्चुनिटीज़ को कैसे यूटिलाइज़ करना है ये आप पर है। अगर आप उस अपॉर्चुनिटीज़ को अच्छे से यूटिलाइज़ कर लेंगे तो आपको वो सारी चीज़ें मिलेगी जो आप चाहते हो, और अगर आप लोग उस अपॉर्चुनिटी को मिस कर देंगे तो लाइफ में आगे बढ़ने का मौका आप लोग खो देंगे। हमारी जो लाइफ है वो destiny और free will का कॉम्बिनेशन होती है। इस चीज़ को एक्सप्लेन करने के लिए मैं यहाँ पे एक छोटा सा एग्जांपल देना चाहूँगी। जैसे बैंक लॉकर होता है ना, उसकी दो चाबियाँ होती है। एक चाबी जो होती है वो मैनेजर के पास होती है और एक चाबी जो होती है वो हमारे पास होती है। जब दोनों चाबियां लगती है तभी लॉकर का दरवाज़ा खुलता है। यानी destiny जब फेवर करेगी और आप जब एफर्ट्स डालोगे तभी किस्मत का दरवाज़ा खुलेगा और आपको सक्सेस मिलेगी। अगर सिर्फ destiny फेवर कर रही है और आपके एफर्ट्स में कुछ कमियां हैं तो भी आपको सक्सेस नहीं मिलेगी, और आप एफर्ट्स पे एफर्ट्स डाल रहे हो मगर destiny आपको फेवर नहीं कर रही है तो भी आपको सक्सेस नहीं मिलेगी। तो destiny की तरफ से मैं आप लोगों को बता दूं कि सपोर्ट, गाइडेंस और अपॉर्चुनिटीज़ आपको destiny देगी, मगर आपको उन अपॉर्चुनिटीज़ को कैसे यूटिलाइज़ करना है इट्स अप टू यू। तो आपको गाइडेंस मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा और अपॉर्चुनिटीज़ भी मिलेगी, मगर उस अपॉर्चुनिटीज़ का सोना करना है या फिर उस अपॉर्चुनिटी को सोने में गंवाना है, ये आपके हाथ में है। तो ये था मेरा एनालिसिस ग्रुप टू के लिए। तो ये था मेरा एनालिसिस दोनों ग्रुप्स के लिए। आशा करती हूँ मेरी वीडियो आप लोगों को इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव लगी हो और आप आपकी लाइफ से इसे रेजोनेट भी कर पाए हो। अभी तक के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे। Bye and take care.